हालो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं SCSI 3 architecture की इसके पहले वाले lecture में हमने 10 connectivity options की बात करी थी उसमें हमने कजी के कुछ और versions देखे थे कजी ports पे बात करी थी अब हम SCSI जो की इसके का थर्ड वर्जन है या थर्ड टाइप है उसकी बात करते हैं तो बेसिकली इसके आर्किटेक्ट्चर अप्रूव्ड या पब्लिश हुआ था 1996 में इस आर्किटेक्ट्चर का में मकसद यह था कि डेवलेपर्स हाडवेर डिजाइनर्स एंड यूजर इसकाजी की यूटिलाइजेशन को इफिशेंटली समझ सके तीन मेजर कंपोनेंट है इसकाजी आर्किटेक्ट्चर मॉडल में इसकाजी 3 कमांड प्रॉम्ड या फिर यह कह लिजी कि तीन मेजर लेयर्स हैं इसकाजी 3 आर्किटेक्ट्चर में सबसे फर्स्ट या टॉप्मोस लेयर जो हैं वहें कमांड प्रोटोकॉल यह सारी प्राइमरी कमांड को कंसिस्ट करके रखता है और अगर किसी डिवाइस की कोई स्पेसिफिक कमांड है तो उसे भी अ प्राइस लेयर की जो है फिजिकल लेयर इंटरकनेक्ट यह एक इंटरफेस डीटेल है जो जैसे की इलेक्ट्रिकल सिगनलिंग मेथर्ड एंड डेटा ट्रांसफर मोड में अवलिबल होती है तो डाइग्रेम में आपको पता चल रहा है कि यह तीन लेयर और इन तीन के क्लाइं डायरेक्ट रेक्वेस करता है एक सरविस की सर्वर को और इसक हज़ी record क्लाइन सर्वर्म मोडल में दो टाइप की डिवाइस होती है इसक हज़ी इनिशेटर डिवाइस इन इसका टार्गिट डिवाइस अपको में इसका Chr daagya me erkl me इनिशेटर और तरगेट तिक है सबसे पहले हम बात करते हैं इससे हम अप्लिकेशन क्लाइन भी बोल सकते हैं यह कमांड इशू करती है टारगेट डवाइस को और इसका एकजैंपल इसका होस्ट एडॉप्टर ए तरह काम करता है इसका डवाइस एक या एक से ज़्यादा लॉजिकल कंटेन करके रखता है बेसिकली लॉजिकल यूनिट एक ऑबजेक्ट है जो कि एक डिवाइस फंक्शनल मॉडल की तरह काम करता है इसका जी कमांड स्टेंडर्ड में और इसका जी इनिशेटर के तुरू जो कमांड सेंड किया जाता है उसे प्रोसेस करने का काम लॉजिकल इसका जी इनिशेटर डिवाइस में आप एप्लिकेशन क्लाइंट होता है जैसा कि आप डियाग्राम में देख रहे हैं यह रहा एप्लिकेशन क्लाइंट ठीक है और इस डिवाइस की सर्विस रिक्वेस्ट में कमांड डिस्क्रिप्टर ब्लॉक सी डी भी होता है बेसिकली तो parameter यह स्पेसिफाइ करते है कि कमांड को process कैसे करे इसकजी device का identification specific number से किया जाता है और मतलब हमारे पास जित्ती भी स्पेसिफिक नमबर से किया जाता है जिसे हम स्कजी ID कहते और यह numbering 0 to 7 या 16 तक हो सकती है अब बात करते हैं इसकजी ports की तो हमारे पास physical connector है जो की इसकजी cables के तुरों plug रहते है, ताकि डिवाइसों से communication हो सके हैर या चार टाइप के possible है, initiator port, टार्गेटर port, target initiator port एंड टार्गेट विट multiple ports ठीक है अब target initiator device जो यहए करके रहती है टार्गेट इनिशेटर पोर्ट रोल इट प्लेस वाइल पार्टिसिपेटिंग इन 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 पॉट आपर ऑपर ऑपरेशन तो यहां पर इनिशेटर अउनली इनिशेट करेगा रिक्वेस्ट को जैसे कि हम डाइग्रेम में देख रहे हैं कि हमारे पास यह चार कम सबसे पहले बात करते हैं इस डाइग्रेम में यहां पर इनिशेटर जो है वह सिर्फ और इनिशेट करेगा रिक्वेस्ट को यह डिवाइस और कोई रिक्वेस्ट सर्विस नहीं करेगी और नहीं यह कोई लॉजिकल यूनिट कंटेन करके रखती है इसके जैसे ही इसकजी डेवाइस भी है जिसमें सिर्फ पॉर्ट होते है जो कि रिकॵेस्ट को सर्व करते हैं बट इनिशेट नहीं करते हैं तो इन दोनों की बात आपने कर लिए अब मल्टीपल आनिशेटर पौर्ट की बात करें और लिगाैन ignor團 दूर्टीक्वेस्ट और अगर मल्टीपल डवा अवेलेवल है तो हमने इन चारों को स्कजी के थूँ देख लेए अब हम बात करते हैं पैललर इसकजी एड्रेसिंग के एड्रेसिंग कैसे काम करेगे तो इनिशेटर टार्गेट कमिनिकेशन होगा और इनिशेटर आइडी के थूँ यूनिकली आइडेंटिकेशन होगा इनिशेटर का और वही एड्रेस ओरिजिनेटिंग एड्रेस के जैसे यूज होगा इस आइडी की रेंज 0 तो 15 के बीच लाए करती है और कॉमनली 0 तो 7 यूज होता है और टार्गेट आइडी के थूँ हम टार्गेट को यूनिकली आइडेंटिफाइ करेंगे और उसके अड्रेस को कमांड एक्सचेंज करने के परपस से यूज करेंगे और कमांड का स्टेटर इनिशेटर के पास होगा और टार्गेट आइडी की रेंज भी 0 तो 15 होगी तो यह दोनों बाते आइडिसों का ९ूस करेंगे डिस्क को अइडेंटिफाइ करने के लिए और इसके लिए इणिशेटर अईडी अड्री और तार्गिट आइडी और लर टा कीनों यह कैसी काम खरेंगे और इसका एक ग्जांपल देखते हैं ।ो ऑस sorry एक्जांपल में आपकी सामने ऊपन कर कहते हैं यहां पर cn initiator id है जिसे हम controller id कहते हैं tn target id है और device का जो कि t0 t1 t2 इस form में हो सकता है और dn एक device number है जो कि reflect करता है actual address device का such as d0 d1 d2 ऐसा कुछ address होगा और learn को identify करने के लिए specific logic unit होगा target में जो कि cn tn dn से मिलकर बना होता है और स्कजी का implementation vendor to vendor different हो सकता है मतलब हमें तीन चीज़ा पता करके रखनी है अपने पास कि टार्गेट cn initiator और यह storage volume कौन सा यूज़ करें ठीक है इन सब की help से हम क्या पता कर सकते हैं हमारे host से storage तक का पूरा communication अब easily पता कर सकते तो वह ऐसा कुछ रहेगा c0 t0 d0 c0 t0 d1 c0 t0 d2 इस पोर्ट पे काम कर रहे हो और यहां पर तीन लन बने हैं इस storage के अंदर तो तीन लन में से कौन से communicate कर रहे हैं वह हमको addressing के थुरू पता चल जाने वाला है तो यह हमारा था इस कजी 3 का architecture उसके addressing उसके ports ओके थांक्यू अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिए और मैंने चैनल को सब्सक्राइब करके और अपडेट्स लेते रहे हैं थैंक्यू